भवताम सर्वेशाम सम्स्कृत एपीजी पाठशालायाम सुस्वागतम व्याहरामी अधुना पाठे एस्मिन इमानी चभू यहागतम शब्दान शासनस्य प्रयोजनानी इती शीर्शंग मधिकरत्य अत्रब्रवीनी गते पाठे आनुशंकिक प्रयोजनानी यानी वर्तनते तेशु प्रयोजनेशु सब्त प्रयोजनानी अधिकरत्य गते पाठे निरूपितम अधुना पाठे अस्मिन अवशिष्टानी शट्प्रयोजनानी अधिकरत्य अत्रमया प्रतिपाद्यते तत्र दाबत अष्टमं प्रयोजनं वर्तते तद अधिकरत्य अत्र ब्रवीमी अत्र अश्टमं प्रयोजनं एद्वर्तते अत्र प्रयोजने एव प्रयोजन द्वयं प्रतिपाधितं भाष्यकारेन अत्र चत्वारी इते आरभ्यमाना अभ्याम द्वाभ्याम वाक्या अभ्याम शुर्ति वाक्या अभ्याम प्रयोजन द्वयं अनवाक्या यते भाष्यका अत्र चत्वारी श्रंगा त्रयोस्य पादा द्वेशे सत्ताहस्तासो अस्य तृदा बधो व्रिशभो रोरवीती महोदेवो मर्त्यान आभिबेशा इति अत्र इदम रिग्रूपम वाक्यम भवती चत्वारी श्रंगा त्रयोस्य पादा इत्यारभ्यमानम वाक्यम इदम रिग्रूपम अस्य शुतिवाक्यस्य अर्थस्तावत इदानी निरूप्यते अयंकस्चन रिंगमंत्रह भवती अत्रशब्दस्य व्रिशभत्वेन प्रतिपादनं क्रियते व्रिशभेन सह तुलना क्रियते शब्दः शास्त्रप प्रतिपाद्या ब्रिशभाक्या शब्दः यहा सहरोरवीती सहमहान देवहा अंतर्यामी रूपह सहा मर्त्यान मनुष्यान आविवेश स्वाभेदं आविश्कृत्वान इती मंत्रस्य अस्यताद परियम अतर क्रमशह रुग्व्याख्या करियते चत्वारी श्रिंगा इति वर्तते अतर श्रिंगा इती शब्द निश्पत्तिफ प्रतिपाद्यते आदो चत्वारी श्रिंगा हा इत्यस्य चत्वारी श्रिंगा इत्यर्तह श्रिंग शब्दा जसी जसह चशशो शिहीति सूत्रेन शिभावे श्रिंग शी इती जाते शेश्चंदसी बहुलं इती सूत्रेन शिलोपे कृते प्रत्ययलोपे प्रत्यलक्षणम इती सूत्रेन प्रत्यलक्षणम आश्रित्य नुम् धिर्गयो कृतयो हो ततप्रम नलोपे चकृते श्रिंगा इती रूपम शरंगानी इतितार परियम चत्वारी शरंगानी इति अस्य वाक्यस्य चत्वारी शरंगानी वाक्यस्य व्याक्या शब्दस्य चत्वारी शरंगानी वर्तंते पदजातानी वर्तंते कानितानी इतिचे दुच्यते नामा आख्यातो पसर्ग निपातास्च इति नाम शब्देन सुबंतंग रख्यते नमती आक्यात आर्थम प्रती विशेशनी भवती इती वित्पत्या नाम शब्देने नमती विशेशनी भवती इति नामम नाम आक्यातार्तम प्रति विशेशनी भवती नमती आक्यातार्तम नमती इत्य भिप्रायेन नाम शब्दस्य निश्पति वित्पति आक्यातम इत्यनेन तिंगंतं गृख्यते उपसर्ग निपात योहो यद्यपी सुबंतत्वेन ग्रहनं तयोफ प्रतग उपादानं गोबली वर्दन याएन इमानिच परापश्यंति मध्यमा वैकरी रूप श्रंगा पेक्षया अन्यानी इत्यर्तः अतह चत्वारी पदजातानी इत्यनेन इमानिच परापश्यंति मध्यमा वैकरी रूप श्रंगा पेक्षया अन्यानी इत्यर्तः अतह चत्वारी पदजातानी इत्यनेन परापश्यंति मध्यमा वैकरी आदीनामच ग्रहनमा प्यत्र संभवती अतह एव निपाताश्य इत्यत्र चकार संगच चते एदी नामाख्यातो पसर्ग निपाता एव शब्दस्य चत्वारी पदजातानी सिहु तरी अन्यसमुच्यार्तकह चकारह अनर्तकस्यात एवमच्य अस्य विर्षभाक्यस्य शब्दस्य नामा अख्यातो पसर्ग निपात रूपानी अथवा परापशंति उपधिमा व sleepy रूपानी चत्वारी शुरंगानी वरत्तंते। पूरमे वुक्तम नाम आख्यातम उपसरगह निपात ह beers अथवा परा पश्यंति मध्यमा वाईकरी रूपानी चत्वारिस्रगानी भज़ा ग्रत्यवा स्वीकर्तुम्शक्यत तदफ पर्म पाद शब्दस्य व्याक्यां, अस्य विर्षभाक्यस्य रे Hiluity केच ते इती चेद उच्चते तरेयाकालागई ये भूतभविश्य बरतमान आहा ते अस्य थया ब्रशभहा क्याश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्य अथवा पश्यंती रूपह, वेंजक स्थावत वैखरी रूपह भवती, एवंच नित्यकार्य भेदेन अस्य वर्षभाक्यस्य शब्दस्य शिर्षद्वयम, तद फरम हस्त शब्दस्य व्याक्या, सप्त हस्तासो अस्य, अस्य वर्षभाक्यस्य शब्दस्य सप्त हस्तास सं अत्र केचन इत्तम भी प्रयंती अत्र सप्त विभक्त यह इत्यनेन सुपाम तिंगाम चा ग्रहनम चत्वारी संगानी त्यत्र भाष्य व्याक्याने तिंगाम अग्रहनात नियूनता परिहाराय अत्र सप्त शब्देना शेशह यह शष्ठियर्ताहा तस्य कारकाणांचा ग्रहणं भवती तेना कारकाविधाय गत्वेना सुप्तिगोह उभयोरप्यत्र ग्रहणं इती जुटे व्रिषभाक्याश्य शब्धश्य चत्वारिक। शिरसिच अयं व्रशभाक्या शब्दहा भद्धा वर्तते तदुक्तम हकारं पंचमैर युक्तम अंतस्था भिष्च सम्युतम उरस्यम तम विजानियात मूर्धन्याह रुटुरशाह इती अत्र मूर्धा शब्देन शिराह ग्राख्यम कंठे इत्यनेन मुकामतर गट कंठा अधि स्थानम उच्यते एमचे अस्य शब्दश्य तृशु स्थलेशु बध्धत्वम स्पष्टा मेबा एमचे व्रिषभेन तुलणा अत्रक्रियते तृदा भद्धा व्रिषभा इत्युक्तम अस्य शब्दश्य व्रिषभेन शह तुलणा कथम इती चेट वर्षनात ननु वर्षती मूत्रेन भूमिम सिंचती इती वर्षवह, शब्दस्य एवं गुनत्वा भावात, शब्दस्य कथम वर्षवेन सह उपमाकृता इती विचिकित्सादू अस्माका मनसी जायते तस्य समाधान मुच्चते कामानाम वर्षवनात मेगा यथा उदकेन भूमिम सिंच्वा सुभिक्षम प्रददाती तता चतुष्रंगादी गुन वैशिष्थेन जान पूर्वकप प्रयोगेन कामान सर्वान अभिष्टान प्रददाती अयम शब्दहा अता हा व्र्षभेन सहा अस्य शब्दस्य तुलना सहा शब्दहा यह व्र्षभाग्यह महान देवह परब्रम्वस्वरूपह यह महान देवह अंतर्यामि रूपह मर्त्यान मरण धर्मान हा आविवेश स्वाभेदं आविश्कृतवान स्वेन सहा अभेदं आविश्कृतवान इत्य अर्था प अपवर्ग प्राप्तिही अथास्या शादुशब्द प्रयोग द्वारा एताल रिक्षस्य वृषभाक्यस्य शब्दस्या ज्यानेन अपवर्ग प्राप्तिर्भवति देवैसह सायुज्यम लप्स्यते अथह सादुशब्दाना म्याना अर्थं व्याकरना अध्येनं करतव इत्युक्तम एमचे एतावता अथत्वितियम वाक्यम वर्तते तत्र भाष्य वचनम चत्वारी त्यारभ्यवानम अपरम शुरुति वाक्यम अत्र भाष्य वचनम इत्थम वर्तते चत्वारी वाक्परिमिता पदानी तानी विदुर ब्राम्मना एवनी शिनहा गुहा त्री पृष्ण छुरोफिनी निहिता नेंगयंती तुरीयम वाचो मनुष्या वदन्ती इती आयम खृष्णेय्जुर्वेदै उपलभ्यमानकस्तवन स्टन मंत्रप्भवति मन्त्रस्य व्याख्यांपश्यामहं चत्वारी वाग परिमिता पदानी इत्यत्र परिमिता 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 इ अत्वा परा पश्यंतिमध्यमा वैकरी रूपेन चतुरधा परिच्छिन्ना वर्तते अस्ती ती ती दात्पर्यम नीशनहा इत्यस्यव्याक्याम पश्यामह। तानी चत्वारी वात्परिमितानी पदानी परापश्यंति मध्यमा वैखरी रूपानी ये ब्राह्मनाह मनीशिनह विदुहू, मनसह ईशिनह मनीशिनह, ईश अईश्वर्ये इतिधातुहू, अतवा ईश गतिहिंसा दर्शनेशु इतिधातुर्वा अत्रबोध्या, अतवा विशयांत रेव्या व्यावृत्या हिम्सकाह इतिवा अर्थ सिध्यति गुहा त्रीनी निहिता नेगयंती इत्यस्य व्याक्या तेशु चतुर्षु पदजा तेशु त्रीनी गुहायां निहितानी गुहा इत्यत्र सुपाम्सुलुक्षेयाया डाज्याया जालाह इती सूत्रेन सप्तम्याहा लुक कृतोव रतते अवयाकरनस्तु गुहायाम निहितानी तानी पदजातानी परापश्यंति मध्यमा वैखरी रूपानी नेंगयंती व्याक्याणं नचेश्टंते न निमिशंती वया करनस्तु शास्त्र बलेन तद बला लब्द योगेन गुहायाम निहितानी अंधकारम विदारिय सर्मम परापश्यंति मध्यमारू पानितानी सर्वानी पदजातानी सर्वानी जानाती इतितात परियम तरही मनुष्याह ये वर्तंते ते तुरियम वाचह एववदंती अर्था वैखरीम एववदंती मनुष्याह परन्तु वया करनहा चतुर बिधाम पी पदजातानी सर्वम जानाती इत्यर्तह लभ्यते एवंचा चत्वारी इत्यारभ्यमानम अत्र शुतिवाक्यत वयम पी अ उतत्व हा इधि आरभ्यमानम किंच शुर्तिवाक्यम वरतते भाष्य वचनम तावतत्र उतत्व पश्यन न ददर्ष वाचम उतत्व श्रुन्वन्न श्रुनोति एनाम उतोत्वस्मै तन्वं विसस्रे जायेव पत्ये उशती सुवासाह अफिखल्वे कहा पश्यन न पिन प जायेव पत्ये उशती सुवासाह तद्यता जायाईव पत्ये कामयमाना सुवासाह स्वात्मानम विवरुनुते एबं वाक्विदे स्वात्मानम विवरुनुते वांग नह विवरुनिया दात्मानमित्यध्ययम व्याकरणम इत्युक्तम अत्र रुग्व्याख्याम पश् निंदित्वा उत्तरार्धेन वय्याकरणं स्तवती अत्र अत्र अनेन श्लोकेन तत्र पूर्वार्धेन अवय्याकरणंस्य निंदा उत्तरार्धेन वय्याकरणंस्य प्रशम्शावर्तते उतशब्दह अप्यर्त कहा त्वशब्दह सर्वणाम सम्य कहा अन्यार्त हा अन्या कस्वाद अन्याहिती प्रश्ने वाग्योग विदाह अन्याहा याने अर्थात अवाग्योग वित तताच पूर्वार्धस्य अर्थाह अयम भवती एमचा अवाग्योग वित वाचं एनाम पश्यन अपिन पश्यती शृण्वन अपिन शृणोती एनाम वाचं अर्थात प्र इतितादपरियम तदपरम उत्तरार्धस्य अर्थः उतत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त् दर्शयती तथा वाक या वर्तते सा स्वात्मानं शरीरं प्रकाशयती वाचहा शब्दस्य अर्थयेव शरीरं अतहा अत्र उपमानो पमेय भावस्च संगत्चते कस्मिन काले इति प्रश्णे रुतु कालेशु तदाही स्त्रीकाचित पुरुषम प्रार्थयते तस्मिन काले यथा सह पुरुषह स्वापत्नीम यथावद पश्यती श्रुनोती तद्वचनार्थम ततईव एनाम वाचम शब्दम पदशह प्रकृति प्रत्य विभागेन स सम्यग विग्रख्य, अर्थम अष्याहा वाच अच पश्यति- श्रुनोति छ इत्य अर्थ हा लभ्यत, स्वात्मानम यत्य भिवरूनयात इत्य अध्ययम व्याकरणम, एवं च उत्तरारध्य पूर्वार्धे न अवयाक्रनस्य प्रशमसा अत्र जायते पूर्वार्धे न अवयाक्रनस्य निंदाच अत्र कृता वरत्तते ततफपरं दशमं प्रयोजनम अधिकृत्य अत्र पश्यामा सक्तुमिव भाष्यवचनम वरतते अत्र सक्तुमिव तितवुना पुनंतो यत्र इति अत पदपदार्थ व्याख्यां पश्यामहा तितवु इति शब्दस्य परिपवना अर्थकम परिशोधना अर्थकम पात्रम यद विस्त्रतम पात्रम बहुत छिद्रवत भवती तद इत अर्था। तदेव भाष्यकारह आगा ततवद्वा तुन्नवद्वा इति ततवत नाम विस्तार वस्त्वर्थकम तुन्नवत नाम बहुत छिद्र वस्त्वर्थकम चा तुन्नवत नाम चिद्रम इतिर्तः तुन्नवत बहुत छिद्र युक्तम इति तात परियं ततवत ततनाम विस्त विस्तारम इत्यर्ताः, विस्तारयुकतंपात्रम छिद्रयुकतंपात्रम इतीतात्परियं। तित आव्ण इती सब्दस्यायं। अर्तह भवती। समान ख्यातयाह सखायाह समान ज्ञानाह इत्यर्थः ब्रह्म प्रतिपाद के शब्दे तच्शब्देच ब्रह्म इकत्व ज्ञान बंतो भवंती इत्यर्थः तेन सर्वेश शब्देश ब्रह्म बुद्धव जातायाम सर्वपदार्थेश च ब्रह्मा भेधत्वं सिध्यत अर्टार ब्रह्म प्रतिपाद के शब्द हा तच्छब्थ जगत प्रतिपादियते । अतार ब्रह्म तच्छब्द योखो साम्यम आगतम। अर्टे नसा अभेदात सर्वेशु पदर अर्धेशु ब्रह्मा भेदत्वं द्याक्रने धिराहा इतात पर्येप तीटि वूना सक्तो हो दुस्या ध्यक्नी यत्षा व्याकर अज्नाय युक्तमनसा तत करण ज्ञानेन अर्था प्रज्ञानेन वाचमक्रत अक्रशत अर्था असाद उभ्यह शब्देभ्यह विविक्ताम प्रतक्रत वंतहा तेन सखायह संतहा समानक्ष्यात यह समान ज्ञाना हा संतहा ब्रह्म प्रतिपाद के शब्दे तत शब्देच ब्रह्माई कत्व ज्ञ जानवंतो भवंती ती कारणा देव सर्व भोदकेश शब्देश ब्रह्म बुद्ध हुजातायां तेनेव सर्व पदार्थेश ब्रह्म निरूपिता भेदवंतो पि भवंती तता भूत्वा तत्र ब्रह्म रूप दुर्गमे मार्गे परब्रह्मा रूप दुर्गमे परब्रम्मात्मनों हो सक्ष्यानी जानते सायुज्यानी जानते प्राप्नुवंती यतह एशाम भाची बद्ध्रा लक्ष्मीही अधिनिहिता अधिकम स्थिता अस्ती इती रचाहा अर्तह अयम भावाह ये शास्त्रात प्रकृति प्रत्य विभागेन साधून शब्दान ज् शास्त्रार्त द्ध्ध्ध्यान वन्तो भवंति मानस उच्ञानेन वाच्चम असादुःध्या प्रतक्रत वंत हा। तन्यान पूर्वकई ही साधुशब्द प्रयोगई ही लभधान्तक्रन शुद्धय हा। अत्र ये ये एशाzh दुर्गह मार्गह ब्रह्मरूपहा। इत्यद्ययम व्याकरणम इत्युक्त तता चा अत्र अनेन शुरुतिवाक्येन ब्रह्मसायुज्यम प्रतिपाद्यते सादुषब्द प्रयोग द्वारा तरी सादुषब्द प्रयोग अर्थम व्याकरण अध्येनम कर्तव्यम इति एवंचा साक्षादस्य व्याकरण प्रय प्रयोजनत्वम नसिद्यती अतहा अस्यापी प्रयोजनस्या आनुशंगी का प्रयोजनत्वमुक्तम। प्रायस्चित्त रूपाम सारस्वती मिष्टिम सह कुरियात। इती अस्य पूर्वक्तस्य नियमस्य अर्थः भवती। प्रायस्चित्तम नाम पाप शोधनाय शुरुतिस्मृति विहितं कर्म भवती। अतहा अपशब्दम प्रयुज्या प्रायस्चित्तियाह माभूमा इ उत्रस्य जातस्य नाम विदध्यात गोशवद आध्यंतरं तस्थं अवर्द्धं त्रिपुरुशान उकं अनरिप्रतिष्थितं तद्धि प्रतिष्थित तमं भवती व्यक्षरं चतुरक्षरं वा नामकृतं कुर्यात्न तद्धितं इति नचांतरेन व्याकरणं कृतह त अंचमीति योग विभागेन अप्र समासा भवती अधवा सुप सुपा इतिवा समासा भुद्या ततफ परम कालशब्देन सह भुवरीही दशं मित्रकालं पुत्रस्य नाम विदध्यात तर नाम कीद्रशं भवेत गोशवत भवेत ततफ परम अंतह मद्य अंतस्थवरनाह भ तरही को नाम घोशवा के अंतस्थाह भरनाह इति शम्षयो जायते तरही एते शा म्यानम व्याकरनेन जायते एकादश भाख्य प्रेतनाह भरतनते के ते एकादश भाख्य प्रेतनाह विवार श्वाश अगोश सम्भार नाद घोश अल्पप्राण महाप्राण उदात तरी एकादशसु बाख्या प्रयतनेशु घोशो पी कस्चमें बाख्या प्रयतनाः केशाम बर्नानाम अयम गोशा ख्या बाख्या प्रयतनाः इतीचे दुच्चते तत्र वर्गानाम तृतिय बर्नाह ये संती तेशाम घोशा पाख्या प्रयतनो भवती ततफ परम वर्गानां तृतुर्ट पन्चम वर्णाह एवर्तंते तेशां गोषभावाख्य प्रेत्नो भवती एमम चा गोषवद भवेत तरही नाम य दब॥त ते तद गोषवद भवेत ततफ परम अंतर अंतस्त मौना हkee यरलवा अंतस्त्य वर्णाह हम इती तात परियम, शिक्षायाम प्रोक्तान स्वारम गोशवर्ना अंतस्च वर्नास्च भोध्याह तेव व्याकरने पि प्रतिपाध्यनते, त्रिपुरुशानुकम नाम करने यो अधिकारी पिता, तस्य ये त्रयफ पुरुशाह तान अनुकायती अभिधत्य इती अतवा पिता महस्य अतवा प्रपिता महस्य वा नाम स्वा पुत्रम विदध्यात इती तात परियम, त्रिपुरुशानुकम भवे अनरिप्रतिष्टितं, तरही अरिही नारिही अनरिप्रतिष्टितं, अनरिप्रतिष्टितं, त्रिपुरुशानुकम इत्यत्र एवंचा अन्तस्थ घोषवर्नानाम जानाय व्याकरनस्य अधेनम अनिवारियम तदफपरं न कुरियात व्यक्षरं चतुरक्षरं वा नाम कृतं कुरियात न तधितं ग्रक्षरम चतुरक्षरम बा नामनकर्थव्यम, कृदंतम बा नामनकर्थव्यम, तद्धितांतम बा नामनकर्थव्यम इत्युक्तम तरी कोणाम खृत, कोणाम तद्धितम प्रत्य एतेशाम ज्यानाय व्याकरनस्य अध्येनम अनिवार्यम वर्तते व्याकरणा अध्येनंबिना एतेशाम्यानं नैवसंभवती इत्युक्तम अथार त्रयोदशं प्रयोजनं सुदेवोसि वरुण इति अत्र भाष्यवचरं वर्तते भाष्यकारह इत्थमाह सुदेवोसि वरुण यस्यते सत्यसिंधवह अनुक्षरंति काकुदं सूर्म्यं स सुषिरामिव, इति, सुदेवोसी वरुन, सत्यदेवोसी, सुदेवोसी नाम सत्यदेवोसी इत्यर्तह, यस्यते सप्त सिंदवह, सप्त विभक्त यह, सप्त सिंदवह इत्यस्य, सप्त विभक्त यह, इत्यर्तह, अनुक्षरंति काकुदं, अनुक्षरंति काकुदं नाम ता काकुहू नामत जिख्वा सा अस्मिन उद्यते इति काकुदं एमचा काकुशब्दस्य तालू इत्यर्तह सूर्म्यं सुशिरामिव तद्यता शोभणाम उर्मिं सुशिराम अगनिर अंतफ प्रविश्य दखती एबं ते सप्त सिंदवह सप्त विभक्त यह ताल वनुक्षरं तेन सत्यदेवो भवसी इति तात्परियं सत्यदेवा स्याम इत्यध्येयं व्याकरणं एमचा अस्यश्लोकस्य व्याख्याम पश्याम हा वरुनस्यस्थुतिरियं भवती वस्तुतह वरुनहा व्याकरण ज्ञानाच सत्यदेवहा अतहा अन्येच व्याकरण ज्ञान वंतह सत्य देवा भवंती इत्यर्त हा। शोबनाम मयीम प्रतिमाम सुशिराम सच्छिद्राम प्रविष्य प्रविष्य अग्निही यता तत्रत्यम मलं भस्मी कृत्य प्रतिमाम शुद्धाम करोती एवं तालुदेशे प्रकाशं प्राप्य विभक्तयाह विभक्त्यंताह शब्दाह शारीरं पापं अपा कुरुवं शारीर पाप अपगमे सती स्वर्ग प्राप्त ही फलं, एवंच तद्वारा वरुनेन सह तुल्यम अस्माकं स्यात सत्यदेवाह भवयमा इत्यध्ययं व्याकरणं। एवं आनुशंगिक प्रयोजनानी अत्रव्याक्यातानी। इतम शब्दानुश असनस्य मुख्य प्रयोजनानी तथा आनुशंगिकानी प्रयोजनानी चा प्रोक्तानी शब्दानुश असनस्य अध्ययनेन वेदसम्रक्षनं असंदेहह उहह चा मुख्य प्रयोजनत्वेन सिध्यती तेन सहा स्वर्ग प्राप्तिष्च फलम इती एताई ही आनुशंगिक प्रयोजने व्यवस्थापिदम इमानी व्याकरन प्रयोजनानी किमर्थम कानुद्धिष्य प्रोक्तानी इती प्रश्णहा समुपजायते किम व्याकरनम अध्येतुगे इत्चंती तेब्यह इमानी प्रयोजनानी अन्वाख्यातानी उता वेदम अधिजिगाम समानेब्यह इमानी प्रयोजनानी अन्वाख्यातानी इती तस्य समाधान मुच्चते पुराकल्पे एतदासीत सम्सकारो तरकालं ब्रामनाह व्याकरणं पठंतिस्मा तेभ्यह ततत स्थान करण नादानु प्रदान येभ्यह वैदिकाश शब्दाह उपदिश्यंते तदपरं वेदाध्यनायते प्रवृत्ता भवंती अधुनातुन तथा वेधम अधीत्य सद्यह वक्तारो भवंती वेदान्नो वैदिकाश शब्दाह वेदातु वयम वैदिकाश शब्दान जानीमह लोकाच्य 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 लोकिकाश जानीमह तरी व्याकरणा अध्येनस्य किम प्रयोजनम किम अपिनास्तिया अनर्थकं व्याकर कि बुड्न बुद्धिभ्यहो इम्हानि प्रयोजनानी प्रोकतानि बरतन ते व्याकरन अध्येनं करटव्यों सल्ले सीचणी क सथगी DMC अबंआप क्या है रधीनалась civ defending फ्रेगों रत्तन Kinव शर्गेस्थी चाईयसीनानि-धक्यक्रेगोजणानि IMD तदपरम व्याकरनाद देन द्वारा अपशब्द प्रयोगोन भवती तदवारा पापभाक्त्वमन भवती साधुशब्द प्रयोग द्वारा पुन्यम लभ्यते तदवारा स्वर्गप्राप्तिरवा मोक्षप्राप्तिरवा भवती इतेवं रित्या फलानी पृतिपाद् एनव तदा वारतिकक्रता चा एवंच्पृबध चाथुष्टायम अधीकृत्यप प्रतिपाध्य तम विशय हां किम प्रतिपाध्यर ते एतावता एतेशु-गतेश्य पाठेशु अश्यर स्रौनची कहाँ विशयहाँ शब्दम अधिकृत्या प्रतिपाध्यते सादुशब्दान अधिकृत्या अपशब्देभ्या सादुशब्धम प्रतकृत्या अन्वाख्यायते तदप्रम तत्रशब्दलक्ष्णम अधिकृत्या प्रतिपाधितम प्रयोजनानी उप्तानी अधिकारी कहा इतिचा उप्ता अत्रयेतावता पाठेन, धन्यवादा